ये रहा गाईस मैं पापा का गाड़ी में बाइजर लगवा के चला आया हूँ हलो गाईस गूट मॉर्णिंग वेल्कम बैक टू मैं अनदर नियू ब्लॉग सो गाईस इसमें फिर से आज मैं ब्लॉग स्टट कर चुगा हूँ तो गाईस आप लोग जितने भी मेरे इस चैनल में नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर देजीगा बेलोल आइकन को प्रेस किजिए ता कि मेरे विडियो को नोटे पेकिशन अब तक सब से पहले पहुंच सके और गाईस आज का दिन चरिया कैसा जाता हो सब कुछ आप बादल है ही नहीं एकदम मस्त को मस्त और इधर देखिए हरा भरा धान कच्छारा क्या यी मस्त दिखा ईदर मस्त मत बन बोलिये तो चलिए गज़वे अभी देखते हैं रास्ता कहतना का कर रास्ता का नजारा हने और कैसे क्या क् से क्या करें नोग क्या roaring अधर रहोई बने रही है और में यह रहा आ गया हमारा चार्श कंपॉंड में और इधर देखिएगा इस काफी सरे लोग हमारे रस्ते में आ चुके यहाँ पर मच्री देखने के लिए मच्री देखने के लिए आए हैं सब साइध यहाँ पर मच्री आज पकड़ने वाल है मामा है मामी है और बहुंत सरे हमारे गाउं के लोग वगर है सब मच्री मरने के लिए तयार हो रहे हैं अगर आप लोग को पकड़ना है तो आप लोग भी चलाइएगा और बच्चे लोग बंसी से भी मर रहें पहले आम आ रहे हैंग भाइव तो इधर में देखिए गा इसे लोग मच्जी पगड़ रहे हैं भी के जयू मच्छीव यह संतो अ अधिर में श्तनायल बहुत सब्सक्राइब तो गश्च चलिये भी घर तरफ जाते हैं और खाना खा लेते हैं खाना खाने के बाद किल्से में जो भी काम होगा वह सब करूंगा क्योंकि काफी समाई भी हो चुका है भाई भी सहथ अपना कम में अलग चुका है चलिये में भी जाता हूं अपना घर तरफ और अपना काम बगर अश्टार करता हूं वैसी समय मैं खाना खाने बैठा हूं और यह रहा मेरा खाना और इधर में आज है आलू और पुईसाग उसके बाद मचली और केकड़ा का चटनी तो चलिये में इसको खा लेता हूं पहले क्योंकि कि माइदन के तरफ में बहुत सब पानी है पानी के वज़े से मैं वहां वीडियो नहीं बना पाऊंगा उसके वज़े से मैं अभी ले जाके आता हूं उसका बाद फिल आप उससे मिलूंगा गाईस तो गईसी समय में हमारे मामा का बास जूड का इधर में हूँ क्योंकि इ और वो सब काम नहीं दिखायागा इस क्योंकि मैं अकेला था और अकेला ही काम कर रहा था उसके वज़े से नहीं दिखा पाया कि क्या फी मस्त का हवा आ रहा है इसी दर से क्या ही मस्त का लग रहा है एक दम एसी जैसा ठंड़ा ठंड़ा कुल कुल नेचराले सी अजर में ज तो उसे को लेने के लिए जा रहे हैं, फिंगर फ्रिंट दे देंगे, और लेंगे, बहुत दिनों से नहीं दिया था, वैसे भी हम लोग का घर में, मतलब चावल खता हो चुका है, तो अभी मिलेगा तो भाई, पैसा बचेगा, चलिए भी ले ले लेते हैं पहले, हम लोग का रैसन कट ले लिया हूँ, और अभी जा रहा हूँ, हमारा चर्च के यह पे देर है, तो चलिए पहले फिंगर फिंट करके आते हैं, तो गैस देखिए हम लोग के दर काफी ज़्यादा कर्मी हो गया है, मतलब मेरा हाथ से भी पसी न निकल रहा है, इतना ज़्यादा कर्मी, पापा एक्सिडेंट क्या था, उस दिन मखलब गीरे थे अपने आप से, तो उसका वज़े से गाड़ी खराब हो चुकाया, तो गाड़ी को अभी लेके जा रहा हूँ, गरेज में बोला है, भाइजर लगाने के लिए, तो उसका वज़े से अभी पापा का गाड़ी को ले तो इस ब्लेक से यह मिचिंग हो जाएगा, काफी सुन्दर लगा देखने में इसलिए पहले लगा रहते हैं, उसको बद देखते हैं, कैसा लगता है, यह रहा गा, इस शुद में पापा का गाड़ी में भाइजर लगवा के चला आया हूँ, यह रहा ब्लेक, रैट और जना है, इसमें भी कुछ खराब है, उसको अभी लेके जाएगे, तो आप लोग ने देखा कि में आज दिन भर में क्या किया, और जैसे आप लोग ने देखा कि हम लोग का इधर में रेसन दे रहा था, उसको रेसन को लाए, उसका बाद में मेरा पापा का गाड़ी को लेक के लाएं तो आप लोग देख रहे हैं मैं इसी वीडियो को अभी एडिट कर रहा हूँ यह उला पार्ट को यहां पर लगाऊंगा लगाने का बात में एडिट करके निकालूंगा तो गाईस आप लोग जितने भी मेरा इस वीडियो को यहां तक देखें तो मेरे वीडियो को लाइक किजेगा क्योंकि आप लोग का लाइक मुझे मोटिवेट करता है नए नए वीडियो और धमाकेदार वीडियो बनाने के लिए तो जितनी भी आप लोग मेरे इस चैनल में नई ही तो आप लोग मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लिजीगा बेल ओला नुटिफेशन को आउन किजीगा और आल में जाके सेट किजीए ताकि मेरे वीडियो को नुटिफेशन आप तक सबसे पहले पोख सके तो चलिए गाइस मिलते हैं एक नए वीडियो में तब तक लिए आप लोग से बिदा चाते हैं टाटा बाई बाई